आज बात करेंगे हम cultivation of capsicum and chilli के बारे में। Capsicum यानी कि हरी वाली जो बड़ी सी शिमला मिर्चा होती है वो, और चिली यानी कि छोटी वाली जो लंबी तीखी मिर्ची होती है उसके बारे में। ये एक ही फैमिली और एक ही स्पीसीज को बिलोंग करते हैं। हम यहाँ पे जानेंगे कि इनकी खेती कैसे होती है उसके बारे में। हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण disease pest cultivation of capsicum और चिली को प्रभावित करते हैं, कौन-कौन से वो महत्वपूर्ण वैरायटी है जिसका इंडिया में खेती होता है, Capsicum के वैरायटी और चिली का वैरायटी, किस तरह के क्लाइमेट और इन्वायरमेंट और सोइल है वो Capsicum की खेती के लिए महत्वपूर्ण है, आइडियल है, उसके बारे में हम बात करेंगे। और पोस्ट हार्वेस्ट कैसे मैनेज किया जाता है उसके भी बारे में चर्चा करेंगे। आइए चर्चा आरंभ करते हैं। डिस्कशन में हम पहले बात करेंगे Capsicum का बॉटनी के बारे में और उसका सिग्निफिकेंस के बारे में कि क्यों खेती की जाती है Capsicum एंड चिली का। तो पहले हम बात करते हैं Capsicum प्लांट का। Capsicum प्लांट को बॉटनिकली Capsicum एनम कहते हैं, इसका बॉटनिकल नेम है और ये सोलेनेसी फैमिली को बिलोंग करता है। इसका ओरिजिन स्थल मैक्सिको है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे आप देखेंगे इस तरह का ये ब्लैक पेपर दिखता है, इसे ही ब्लैक पेपर या स्वीट पेपर के नाम से जानते हैं। Capsicum, Capsicum में एक स्पेशल केमिकल होता है, उसकी वजह से उसका तीखापन होता है। तो बेसिकली इसे क्या कहते हैं, कैप्सेसिन। ये एग्जाम में आता है, इसका कंपोनेंट जिसकी वजह से ये तीखापन आता है उसे कैप्सेसिन कहते हैं। Capsicum एनम के साथ साथ में कैसे Capsicum फ्रुटेसेंस है, ये वाइट कलर का फ्लावर देता है, जबकि Capsicum प्यूबिसेंस है ये पर्पल कलर का फ्लावर देता है। तो ये वो एग्जाम फैक्टर है जिसे, जिसे आपको जानना चाहिए। इसके अतिरिक्त आप देखते हैं कि Capsicum जो ये है बेल पेपर कहते हैं, इसके प्रोडक्शन में चाइना सबसे आगे है। इसके अतिरिक्त हम बात करेंगे कि इसे क्यों कल्टीवेट किया जाता है। तो इसे कल्टीवेट किया जाता है इसके रिसोर्स ऑफ विटामिन सी की वजह से, यानी कि Capsicum चिली है विटामिन सी का भंडार है। ये एक महत्वपूर्ण वेजिटेबल क्रॉप है, भले ही इसमें इतनी ज़्यादा हैवी मात्रा में स्टार्च या प्रोटीन नहीं होते, फिर भी इंडिया में तीखापन के लिए जाना जाने वाला ये मिर्चा, खास करके चिली, ये इम्पॉर्टेंट वेजिटेबल की कैटेगरी में आता है।
अब बात करेंगे चिली और Capsicum का सबसे ज़्यादा खेती हिमाचल प्रदेश में होता है। इसके अतिरिक्त उत्तराखंड एंड जम्मू कश्मीर भी जाना जाता है। यदि हम बात करें कि शिमला मिर्च का जब इस तरह से सब्जी बना करके खाया जाता है तो ये हाई न्यूट्रिटिव वैल्यू वेजिटेबल है और इसे लग्जरी वेजिटेबल के तौर पे भी क्या किया यूज़ किया जाता है। खास करके जो शिमला मिर्चा है, Capsicum है, उसको भले ही जो चिली है, रेड चिली है, उसको कोई भी कल्टीवेट कर लेता है, खा जाता है, खाता है, खाया जाता है, वो अलग बात है। जो Capsicum है इसके फ्रूट को कई बार सीधे ग्रीन तौर पे या रेड या फिर ऑरेंज या फिर येलो के रूप में काटा जाता है। तो ऐसा नहीं है कि ये केवल ग्रीन में ही हार्वेस्ट होता है, इसे कई फॉर्म में हार्वेस्ट करते हैं। जो ड्राई चिली है इस पे स्टार्च सिक्स परसेंट और pericarp forty percent, fifty four percent seed होता है। याद रखना है कि बेसिकली सीड ज़्यादा होता है इसके अंदर में, पेरिकार्प की मात्रा कम होता है। पेरिकार्प केवल चालीस परसेंट होता है जिसे बेसिकली खाते हैं, और बाकी का अंदर का जो पोर्शन है वो लगभग लगभग खोखला होता है। आगे हम बात करेंगे कि इसका क्लाइमेट और सोइल किस तरह का होता है इसके कल्टीवेशन के लिए। तो Capsicum के कल्टीवेशन समर और विंटर सीजन में किए जाते हैं। ये बेसिकली लॉन्गर और मॉडरेट क्लाइमेट पसंद करता है बेहतर ग्रोथ करने के लिए। मई जून बेस्ट टाइम होता है हिल के एरिया में, जबकि जो नॉर्दर्न एरिया है, नॉर्दर्न प्लेन में फरवरी से जून का महीना सबसे अच्छा होता है इसके कल्टीवेशन के लिए। ऑप्टिमम टेम्परेचर इसके बेस्ट ग्रो के लिए 21 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, लेकिन डे का टेम्परेचर मान के चलते हैं 26 से 28 डिग्री होना चाहिए और नाइट का टेम्परेचर 15 टू 18 डिग्री बेहतर माना जाता है। ये बहुत ज़्यादा ठंडा 12 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे होने की अवस्था में इसका ग्रोथ रुक जाएगा और अच्छे से Capsicum का फ्रूट नहीं लग पाएगा। फोटो पीरियड और ह्यूमिडिटी के लिए Capsicum है वो इनसेंसिटिव होता है, उसका ज़्यादा इस पर फर्क नहीं पड़ता।